गाइस लेकर आ चुका हूँ एक और क्लास Adobe Photoshop 2023 की, जिसमें मैं आपको सिखाऊंगा दो टूल्स और जो कि सिलेक्शन tool हैं। बेसिकली बहुत एक्सीलेंट tool है। बेसिकली ये आप लोगों की सिलेक्शन के लिए काम में आती है। अगर आपको कोई भी चीज़ सिलेक्ट करनी हो तो आप इस tool की मदद से सिलेक्ट कर सकते हो। हमारे पास दो tool हैं जिसका tutorial मैं आज की इस वीडियो के अंदर देने वाला हूँ। वीडियो हो सकता है थोड़ी सी बड़ी हो जाए क्योंकि tool ही थोड़ी सी लेंथी है, जो कि मैं आपको डिटेल्स के अंदर समझाने वाला हूँ, प्रैक्टिकली करके भी दिखाने वाला हूँ। तो इस वीडियो को ज़रूर एंड तक वॉच कर लेना। अगर बड़ी है तो भी कर लेना और अगर छोटी है तो, तो फिर आपको वॉच करनी है। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। तो सीधा बढ़ते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर। सो आइए स्टार्ट करते हैं। तो जैसे ही मैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर आता हूँ तो यहाँ पर सबसे पहले मूव tool के बराबर में मुझे एक दिया गया है rectangular marquee tool, जिस पे मैं सिलेक्ट करके यहाँ पर इसको थोड़ा सा यहाँ पर रख कर अपने सिलेक्शन tool यानी कि अपने माउस को यहाँ पर रख कर इसका एक tutorial देख सकता हूँ जो कि 2020 के अंदर दिखाया जाता है। तो सिंपली अगर मैं जैसे यहाँ पर एक ड्रॉ करूंगा इस तरीके का रेक्टेंगल, कैसे ड्रॉ करना है सिंपली आप दोबारा देख लीजिएगा। ये मैंने डीसेलेक्ट करा है, यानी कंट्रोल डी प्रेस करा तो मेरी सिलेक्शन जो है मेरी सिलेक्शन जो है वो डीसेलेक्ट हो चुकी है। अब सिंपली यहाँ से सबसे पहले मैं लेयर पैनल एक ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। एंड लाइक this यहाँ पर जैसे ही मैं कुछ ड्रैग करूंगा तो अभी मेरी सिलेक्शन tool जो है वो सिलेक्ट हुई हुई है, यानी कि सिलेक्शन marquee tool यानी कि रेक्टेंगल marquee tool, ठीक है। मैं वैसे इसको ज़्यादातर सिलेक्शन tool कहता हूँ, ठीक है। एंड जो भी है इवन यहाँ पर मैंने रेक्टेंगल को ड्रॉ करने के लिए सिंपली कुछ भी क्रिएट इस तरीके से कर लेना है। और सिंपली अगर आप इसको मूव करवाना चाहो तो कैसे करवा सकते हो, यही आपका सिलेक्ट करना चाहिए, यही वाला tools rectangular marquee tool आपका सिलेक्ट करना चाहिए और उसके बाद आप इसको मूव करवा सकते हो जहाँ पर दिल चाहे वहाँ पर, ओके। एंड लाइक this आप अगर इसको इस तरह से मूव नहीं करवाओगे, अगर आप लोग चाहो कि डायरेक्ट हम इसको मूव tool से ही मूव करवाएं तो भाई आपका मूव नहीं होगा, ये आपका जो है पीछे का बैकग्राउंड जो है उसको डिलीट कर रहा होगा। लाइक जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर मैं इसको अनलॉक करता हूँ। सिंपली मैंने लॉक पे जैसे क्लिक करा, ये अनलॉक हो चुकी है हमारी लेयर। एंड लाइक अभी ये तो हमारा क्यों मूव हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर हमने rectangular marquee tool लिया हुआ है। पर जैसे ही मैं यहाँ से मूव tool लूंगा तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर सिंपली मेरा पीछे का जो है वो ट्रांसपेरेंट हो रहा है, यानी कि डिलीट हो रहा है, ठीक है। I hope आप लोग ये समझ चुके होंगे कि आपने जब भी कुछ सिलेक्शन क्रिएट करनी है तो आपको उसको मूव भी उसकी सिलेक्शन tool से ही करना होगा, ना कि आप लोग मूव tool से करो, वरना फिर आपका जो बैकग्राउंड है वो डिलीट हो सकता है। तो अंडू करने के लिए मैं क्या करूंगा, कंट्रोल जेड प्रेस करूंगा और यहाँ से आप लोग एडिट में जाके अंडू कर सकते हो। इसका शॉर्टकट कंट्रोल जेड है, तो सिंपली अंडू मैं कर लूंगा एंड दोबारा एडिट करने जाके मैं इसको कर लूंगा अंडू, ठीक है। एंड दोबारा एंड लाइक हमारी लेयर जो है वो वापसी इसी तरीके से हो चुकी है। अब देखते हैं दोबारा से। अब यहाँ पर मैंने दोबारा से वही वाली सिलेक्शन tool लिए, यानी कि rectangular marquee tool लिए, और जैसे यहाँ पर मैं एक और क्रिएट करूंगा तो यहाँ पर जो मेरी दूसरी वाली जो है वो डिसलेक्ट हो जाएगी, यानी कि वो अब वो सिर्फ एक ही सिलेक्ट होगी, ना कि डबल डबल सिलेक्ट कर सकते हो आप लोग। यहाँ पर सिंपली आप लोग क्या कर सकते हो, सिर्फ और सिर्फ एक सिलेक्शन ले सकते हो, डबल नहीं ले सकते हो। डबल कैसे लेनी है वो भी मैं आपको सिखाऊंगा। आपके पास बहुत सारी यहाँ पर चीज़ें हैं, आप डबल भी ले सकते हो, उसको सब्सक्राइब भी कर सकते हो और उसको डिवाइड भी कर सकते हो। तो सिंपली अभी आप लोग यहाँ पर चेक करो कि यहाँ पर आपको स्क्वायर बनाना हो तो आप शिफ्ट क्लिक करना, ठीक है। एंड अगर आपको रेक्टेंगल बनाना हो कस्टमाइज करके आप बना सकते हो बगैर किसी शॉर्ट की के, ठीक है। एंड लाइक आपको ये याद रखना है कि आप जब भी कोई रेक्टेंगल बना रहे हो तो आपका सिंपली एक कॉर्नर से बनता हुआ नजर आएगा आपको, ठीक है। ठीक है, यहाँ पर आप लोग देखो बिल्कुल कॉर्नर से आपका एक रेक्टेंगल क्रिएट होना शुरू हो रहा है। शिफ्ट के साथ मैं क्रिएट कर लेता हूँ। अब बारी आती है, यहाँ पर हमने ये तो देख लिया कि भाई हम एक सिलेक्शन कर सकते हैं, ठीक है, ये तो हमने देख लिया, बट अब हम डबल सिलेक्शन कैसे करें, मजीद हम इसके अंदर अपनी सिलेक्शन कैसे क्रिएट कर सकते हैं ये भी जान लेते हैं। तो सिंपली यहाँ पर आप लोगों ने इसको तो जान ही लिया होगा, तो अब हम इसके आ जाते हैं प्रॉपर्टीज बार के अंदर। यहाँ पर आपको ऊपर प्रॉपर्टीज बार नजर आ रहा होगा इस रेक्टेंगुलर marquee tool का। तो सिंपली यहाँ पर आपके पास जो दूसरा जो है ऐड टू सिलेक्शन, इसको आप अगर प्रेस करते हो तो आप यहाँ पर मल्टीपल जो है सिलेक्शन क्रिएट कर सकते हो। लाइक आप जितनी मर्जी है आपकी उतनी यहाँ पर आप सिंपली सिलेक्शन क्रिएट कर सकते हो। अगर आप इसके अंदर डबल सिलेक्शन करना चाह रहे हो तो आप इस तरीके से डबल सिलेक्शन कर सकते हो, लाइक दिस, ठीक है। इस तरीके से भी आप लोग सिलेक्शन जो है वो कर सकते हो। अब यहाँ पर आपने देख लिया कि आप लोग किस तरीके से डबल सिलेक्शन भी कर सकते हो, मजीद सिलेक्शन अगर आप लोग करना चाहो तो इस तरीके से कर सकते हो, ठीक है। सिंपली आप इस तरीके से मजीद अगर आप लोग सिलेक्शन करना चाहो तो सिंपली आप आसानी के साथ कर सकते हो। और अगर आप लोग इसको माइनस करना चाहो तो कैसे करोगे, सिंपली आगे चलो, यहाँ पर आपके पास सब्सक्रिप्शन का भी एक ऑप्शन दिया गया है, सिंपली आप इसको सिलेक्ट करोगे। मजीद अगर आपको सब्सक्राइब करना है यानी कि माइनस करना है तो आप सिंपली वो चीज़ सिलेक्ट करोगे और वो चीज़ आपकी यहाँ से माइनस होती हुई नजर आएगी, लाइक दिस। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो किस तरीके से ये माइनस हो रहा है। और अगर आप चाहते हो कि मैं एक सिलेक्शन बनाऊं और जिस और उस सिलेक्शन के अंदर जितनी चीज़ें हैं वही हमारी बचे हैं, बाकी जो सारी बाहर की चीज़ें हैं वो डिलीट हो जाए, तो यहाँ पर आपके पास तीसरा ऑप्शन दिया गया है लाइक इंटरसेक्ट। इंटरसेक्ट पे आप जैसे क्लिक करोगे, यहाँ पर आप जैसे क्रिएट करोगे तो जैसे कि मैंने आपको भी बताया जो भी चीज़ इसके अंदर सिलेक्ट होगी आपकी सिलेक्शन के अंदर वो चीज़ यहाँ पर आएगी, बाकी सारी यहाँ से डिलीट हो जाएगी यानी कि डिसलेक्ट हो जाएगी। जैसे मैं यहाँ पर रिलीज करता हूँ माउस का बटन तो वही हुआ जो मैंने आपसे कहा था। तो सिंपली आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। तो मैं क्या कर लूँगा, मैं सिंपली इतना यहाँ से इसको ले लेता हूँ, ठीक है। एंड यहाँ से मैं चले जाता हूँ, कलर कर देता हूँ इसके अंदर। कैसे करूँगा, एडिट के अंदर जाऊँगा, फिल के अंदर जाऊँगा एंड यहाँ से कलर पे ओके क्लिक कर दूंगा। लाइक कलर मेरा आ चुका है यहाँ पर। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि हमारा कलर आ चुका है। अब आप लोग अगर और कुछ इसके अंदर ऐड करना चाहो तो वो भी कर सकते हो, ठीक है। एंड ये चारों ऑप्शन जो है वो आप आसानी के साथ समझ गए होंगे, मुझे उम्मीद है। एंड तो लाइक मैंने यहाँ से अपना कलर जो है उसको हटा दिया है। अब मैं आपको एक और चीज़ सिखाता हूँ यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर जो अपना अगला जो है वो है फेदर, और ये फेदर क्या है, यहाँ पर सिंपली आप लोग को मैं एक चीज करके दिखाता हूँ। कंट्रोल डी प्रेस करूंगा तो हमारी क्या हो जाएगी, ये डी सिलेक्ट हो जाएगी जो सिलेक्शन है हमारी। कंट्रोल डी प्रेस कर सकते हो या फिर सिलेक्ट करना जाके यहाँ पर आप लोग देख सकते हो डी सिलेक्ट यहाँ पर आपको नजर आ रहा है। यहाँ पर सिंपली आप लोगों को क्लिक कर देना जस्ट, ठीक है। या फिर इसकी शॉर्ट की इसके आगे लिखी हुई है, लाइक यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कंट्रोल डी, ठीक है। ये आपका जब इनेबल होगा जब आप यहाँ पर अपनी कोई सिलेक्शन क्रिएट करोगे, अदरवाइज यहाँ पर कुछ इनेबल नहीं होगा, ठीक है। एंड uh, अब मैं आपको सिखाता हूँ, यहाँ पर एक सिलेक्शन बनानी है मुझे, ठीक है। एंड सिलेक्शन बना लेने के बाद सिंपली अगर आप यहाँ पर देखो तो यहाँ पर जो एजेस हैं, सिंपली जो एजेस हैं वो कुछ आ, अलग तरीके के हैं, ठीक है। एंड मैं इसको थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूँ आपको। एंड लाइक आप लोग यहाँ पर देख सकते हो जो एजेस जो हैं वो आप लोगों के किस तरीके से हैं, हार्ड वाले हैं। अगर आप अगर आप लोग चाह रहे हो कि ये हमारे जो एजेस हैं ये स्मूथ हो जाए, तो आप क्या कर सकते हो कि ये आपके स्मूथ हो जाए। उससे पहले मैं आपको इसके ना कलर करके दिखा देता हूँ ताकि आप लोग को ये अंदाज़ा हो सके कि किस तरीके के हमारे ये एजेस हैं। तो यहाँ से मैं फिल करना चाहूँगा एंड कलर, एंड यहाँ से हमने रेड कलर सेलेक्ट करा हुआ है एंड ओके प्रेस करके यहाँ पे भी ओके ओके प्रेस कर देना है। तो सिंपली अब आपको यहाँ पर नजर आ रहा होगा कि एजेस जो है हमारे वो आ, किस तरीके से हैं। अब यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर एक मल्टीपल जो है एक सिलेक्शन क्रिएट करता हूँ लाइक दिस। उससे पहले कंट्रोल डी प्रेस करूंगा, उससे पहले यहाँ पर मैं फेदर अप्लाई करूंगा, लाइक यहाँ पर मैं कर देता हूँ ट्वेंटी परसेंट एंड ट्वेंटी परसेंट मैंने यहाँ पर फेदर अप्लाई कर देने के बाद सिंपली एक सिलेक्शन क्रिएट करी। सिलेक्शन के अंदर आप लोग यहाँ पर आप देख सकते हो कि सॉफ्ट यानी कि राउंडेड एंड सॉफ्ट यहाँ पर आपको फेदर नजर आएगा। अब मैं जाता हूँ कलर करने के लिए, यहाँ पर सिंपली कलर एंड कलर यहाँ पर जैसे ही मैंने अप्लाई करा तो लाइक आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर मैंने फेदर को अप्लाई कर दिया है। लाइक अगर आप लोग भी चाहते हो कि हम भी फेदर अप्लाई कर सकें, सॉफ्टनेट सॉफ्ट अगर आप लोग चाहते हो करना तो आप इस फेदर का यूज कर सकते हो। वैसे हम लोग भी फेदर आगे चल के यूज करेंगे, इमेजेस के अंदर यूज करा जाता है फेदर, आगे चल के आप समझ जाओगे कि आपको फेदर किस चीज के अंदर यूज करना पड़ता है। तो सिंपली मैं क्या करूंगा, तो आई होप आप लोगों ने फेदर को भी समझ लिया होगा। तो यहाँ पर अब आगे चलते हैं, तो आगे बारी आती है स्टाइल की। स्टाइल अभी हमारा नॉर्मल है, अगर हम यहाँ से अपना जो है स्टाइल चेंज करेंगे तो यहाँ पर आपको जो नजर आ रहा है छोटा सा, अब ये हाईलाइट नहीं है यानी कि अभी ऑन नहीं है, आपको वेट और हाइट नजर आ रहा होगा। जैसे ही मैं यहाँ पर फिक्स रेशियो करता हूँ तो यहाँ पर आपको नजर आएगा वेट और हाइट वन बाय वन, ठीक है। जैसे यहाँ पर वन बाय वन आ जाता है तो यहाँ पर आपको वन बाय वन का बना के देगा, ठीक है, ना रेक्टेंगल ना स्क्वायर, ठीक है, सिंपली वन बाय वन का बना के देगा। चाहे आप जितना बड़ा बनाना चाहो उतना बड़ा बना सकते हो, बट ये आपको वन बाय वन का ही बना कर देगा। अगर आप इसके ना बढ़ाना चाहते हो तो बढ़ा सकते हो, ठीक है, फिक्स रेशियो ये, ठीक है, फिक्स साइज भी आप लोग यहाँ पर कर सकते हो। अब यहाँ पर लाइक मैं कर देता हूँ ट्वेंटी बाय हाइट इसकी मैं कर देता हूँ ten, twenty by ten. And यहाँ पर जैसे मैं कर रहा हूँ तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ट्वेंटी बाई टेन का यहाँ पर मुझे एक जो है रेक्टेंगल क्रिएट करके दिया जा रहा है। तो सिंपली आप लोग फिक्स रेशियो से आप लोग तो समझ गए होंगे कि ये किस काम में आता है, हाइट और वेट के, हाइट और वेट के। ये बेसिकली सिलेक्शन है सारी जो कि आपकी बहुत ज़्यादा यूज होती है फोटो एडिटिंग के अंदर, ठीक है। एंड यहाँ पर जो दूसरा जो मेथड है वो है फिक्स साइज, और फिक्स साइज यहाँ पर आपको दिया जाता है लाइक आप सिंपली यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपका जो है रेक्टेंगल बनता हुआ नजर आ रहा होगा, यानी कि सिलेक्शन आपकी होती हुई नजर आ रही होगी। अगर आप मजीद इसके अंदर चेंजिंग करना चाहो तो कर सकते हो, लाइक 200 बाय 100 लाइक दिस। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो जैसे कि मेरा यहाँ पर क्रिएट हो रहा है सिलेक्शन। मजीद अगर आप लोग सिलेक्शन करना चाहो तो सिंपली आपको पता है यहाँ से आपको क्या करना है, ऐड करना है। ऐड टू सिलेक्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर लेना है और यहाँ से आप मल्टीपल सिलेक्शन क्रिएट कर सकते हो। लाइक यहाँ पर जो आपके पास बीच में एरो है यहाँ पर आप स्वाइप कर सकते हो। जैसे क्लिक करूंगा और यहाँ पर जैसे क्लिक करने के बाद मेरा यहाँ पर वही हो जाएगा जो कि मैंने आपको बताया, रोटेट बनना स्टार्ट हो जाएंगी अब मेरी सारी सिलेक्शन। आई होप आप लोग को ये अच्छी तरीके से समझ में आ चुका होगा और इसी की बदौलत आप ये सारी जो टूल्स हैं इनको भी सीख सकते हैं। लाइक जैसे कि ये रेक्टेंगल tool है और ये एलिप्टिकल tool है, यानी कि कंट्रोल डी प्रेस कर लेता हूँ मैं तो सबसे पहले। जैसे हमने वहाँ पर रेक्टेंगल बनाना सीखा, स्क्वायर बनाना सीखा, ये उसी तरीके से यहाँ पर आपको क्या बना के देगा, सर्किल बना के देगा, ठीक है। ये सर्किल मैंने ओवल बनाया वैसे तो मैंने, ठीक है। एंड जैसे मैंने ये बनाया वही सारी प्रॉपर्टीज यहाँ पर भी मौजूद है। जिस तरीके से हम यहाँ पर ऐड कर सकते थे, ऐड कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते थे तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, एंड इंटरसेक्ट कर सकते हैं और वो इंटरसेक्ट भी हम यहाँ पर कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर फेदर अप्लाई कर सकते हैं एंड यहाँ पर हमें वही तीन जो दो जो ऑप्शन दिए गए थे वही दे सकते हैं। बाकी सारी चीज़ें वही होंगी, ठीक है। तभी मैंने आपको rectangular marquee tool आपको अच्छे से समझा दिया है ताकि आप ये खुद भी आसानी के साथ समझ सको। अब इसको समझाने के लिए मैं आपके लिए एक और आसानी कर देता हूँ। सिंपली मैं एक फाइल यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। मैंने एक फाइल जो इमेज है उसको डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो सिंपली यहाँ पर मेरे पास ये रही ये वाली इमेज, मैं ओपन कर लूँगा एंड लाइक दिस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि ये जो है हमारा कॉफ़ी का कप और विद प्लेट, मैं इसको सिलेक्ट करूंगा और इसको मैं कट करके दिखाता हूँ आपको सिंपली। तो यहाँ पर मैं क्या प्रेस करूंगा, शिफ्ट के साथ एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर लूंगा। हाँ, एक बात और यहाँ पर आती है, अब यहाँ पर हम किस तरीके से अपनी सिलेक्शन को परफेक्टली क्रिएट कर सकते हैं। कंट्रोल डी से आपको मैंने बता दिया कि डी सिलेक्ट होता है, ठीक है। एंड किस तरीके से हमें वो सिलेक्शन क्रिएट करनी है कि बिल्कुल परफेक्ट हमारी सिलेक्शन क्रिएट हो। एक मेथड मैं आपको अभी बता देता हूँ। आप सिलेक्शन क्रिएट कर रहे हो, शिफ्ट प्रेस कर दो, बिल्कुल सर्किल बन जाएगा आपका। जैसे ही आप बैक स्पेस क्लिक करोगे तो आप इस सिलेक्शन को कहीं पर भी मूव करवा सकते हो, ठीक है। एंड छोटा करना चाहो तो छोटा करो एंड यहाँ पर आप इसको बिल्कुल आसानी के साथ सिलेक्ट कर दो। लाइक मेरी एक सिलेक्शन जो है यहाँ पर रेडी हो चुकी है एंड ठीक है। अब यहाँ पर मैं इसको मूव करवाना चाहूँ तो मूव करवा सकता हूँ, ठीक है। कंट्रोल जेड प्रेस करता हूँ मैं, यहाँ पर जाता हूँ एडिट एंड यहाँ से मैं सिंपली कट कर सकता हूँ, ठीक है। कंट्रोल जेड प्रेस कर सकता हूँ और यहाँ से कॉपी लेता हूँ और यहीं से मैं पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। एंड।
और इसका जो दूसरा प्याला और जो चाय यानी कि कप एंड चाय जो है वो हम कहीं पर भी एडजस्ट कर सकते हैं। एक मेथड हमारा ये सिलेक्शन करने का, बाकी दूसरा मेथड जो है वो भी बहुत आसान है। उसके लिए आपको लेना पड़ेगा रूलर, और रूलर लेने के लिए तो रूलर लेने के लिए आप सिंपली यहाँ से व्यू के पैनल करने जाएंगे एंड यहाँ पर आपको नीचे मिल जाएगा रूलर, कंट्रोल are इसकी शॉर्ट की है। जैसे ही हम यहाँ पे प्रेस कर लेंगे तो यहाँ पर हमारे पास ये कुछ इस तरीके से आ जाएगा। तो अब मैं इसके यहाँ पर इस एजेस पे एक, अ, रूल रखूंगा यानी कि गाइड रख दूंगा, और एक इस तरफ एजेस पर मैं एक गाइड रख दूंगा। अब परफेक्टली हम आसानी के साथ यहाँ पर अपना जो है सिलेक्शन क्रिएट कर सकते हैं। इसका जो एज है यानी कि यहाँ पर जो दोनों अटैच हो रहे हैं, यहाँ से आप सिंपली अपनी सिलेक्शन जो है स्टार्ट करेंगे, अ, यूजिंग शिफ्ट की के साथ एंड लाइक दिस। यहाँ पर जैसे मैंने इस तरीके से क्रिएट करा तो ये मेरी परफेक्टली सिलेक्शन जो है वो क्रिएट हो चुकी है, लाइक आप लोग देख सकते हो। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ से वही आपको कॉपी लेके दिखा देता हूँ, कॉपी एंड पेस्ट, एंड यहाँ से सिंपली मैंने मूव tool लिया एंड मैं इसको कहीं पे भी मूव करवा सकता हूँ। सो कंट्रोल आर प्रेस करके मैं रूलर को वापसी हटा सकता हूँ एंड गाइड्स जो हमारी आ चुके हैं मैं इनको डिलीट कर देता हूँ सिंपली सेलेक्ट करके। एंड ये जो हमारे पास एक्स्ट्रा कॉफ़ी का जो, अ, हमारे पास आ चुका है प्लेट एंड, अ, कप, तो मैं इसको डिलीट कर दूंगा। एंड ये एक छोटी सी एग्जाम्पल थी, ठीक है। बाकी जो अपना रेक्टेंगल tool था इसकी भी मैं आपको एक एग्जाम्पल दे ही देता हूँ, ठीक है। फाइल के अंदर जाके ओपन कर लेता हूँ, एक और इमेज मेरे पास पड़ी हुई है, सिंपली ये रही इमेज। अब यहाँ पर जो मेरे पास ग्लास है इसके, मैं इसको आपको कट करके दिखाता हूँ। सिंपली यहाँ से मैं इस गिलास को सिलेक्ट कर लूँगा। सिलेक्ट करने से पहले मेरे पास क्या होना चाहिए, यहाँ से सिंपली, अ, न्यू सिलेक्शन होना चाहिए। यहाँ पर आपको ध्यान में रखना होगा कि आपका जो ये, ये जो है, अ, स्टाइल ये नॉर्मल होना चाहिए ताकि आप किसी भी तरीके की यहाँ पर सिलेक्शन कर पाएँ। तो सिंपली यहाँ पर मैंने कुछ इस तरीके से एक ड्रॉ कर लिया। अब मज़ीद सिलेक्शन के लिए मुझे यहाँ पर ऐड सिलेक्शन क्लिक करना पड़ेगा एंड लाइक ये वाला भी मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट कर लेने के बाद सिंपली, सिंपली मैं एडिट के अंदर आ चुका हूँ। यहाँ से कट करना चाहूँ तो कट कर सकता हूँ। कंट्रोल जेड अंडू के लिए कंट्रोल जेड यूज़ होता है। एंड यहाँ से सिंपली कॉपी कर लेता हूँ और यहीं से पेस्ट कर देता हूँ। अगर आप इसको कहीं और यूज़ करना चाहो तो उसको कहीं और भी इसको यूज़ कर सकते हो। आई होप आप लोगों को ये दो एग्जाम्पल से काफ़ी अच्छा कुछ समझ में आ गया होगा। तो आप इस tools को यूज़ कर सकते हो, ठीक है, आपको मैंने सिखा दी है। अब बारी आती है lasso tool की, और lasso tool काफ़ी आसान tool है। ये आपकी सिंपली, अ, सिलेक्शन करके देता है, यानी कि अगर आप फ्री हैंड सिलेक्शन करके देता है, यानी कि आप जैसे पेंसिल यूज़ करते हो ये उसी तरीके का है। सिंपली आप यहाँ पर बस अपने माउस को जिस तरीके से भी, अ, मूव करवाओगे उस तरीके से आपको सिलेक्शन क्रिएट करके देगा। लाइक जैसे मैं फ्री हैंड कर रहा हूँ, यहाँ पर जैसे मेरी सिलेक्शन को ख़त्म करा है, सिलेक्शन कैसे ख़त्म हुई है तो वो भी आप लोग देख लेना। सिंपली यहाँ से मैंने क्लिक करके इस तरीके से ड्रैग करवा रहा हूँ। जो भी कुछ मुझे यहाँ पर क्रिएट करना है सिंपली मैं यहाँ से इसी तरीके से क्रिएट कर सकता हूँ, ठीक है। एंड लाइक जब मुझे ख़त्म करना होगा, ये जहाँ से मैंने स्टार्ट करा था मुझे वहीं पर लाकर इसको रिलीज करना होगा। तो सिंपली मेरी एक ये सिलेक्शन क्रिएट है। अब मैं जाऊँगा एडिट के अंदर एंड यहाँ से जाऊँगा फिल के अंदर और फिल के अंदर मैं कलर कर दूंगा, रेड कलर कर देते हैं। एंड लाइक ये जो मेरी सिलेक्शन है ये क्रिएट हो चुकी है। अब आप इस तरीके से इसको सिलेक्ट कर सकते हो, कोई भी चीज़ हो आपकी इस तरीके से आप सिलेक्शन कर सकते हो उसकी। यहाँ पर आप अगर थोड़ी देर रुको तो यहाँ पर आपको एक tutorial भी दिया जाता है, लाइक आप लोग देख सकते हो इस tutorial को भी, ठीक है। एंड लाइक ये एक बेसिक चीज़ थी, आप लोग को I hope समझ में आ गई होगी। ये आपको पता चल गया होगा कि आप किसी भी सिलेक्शन को सिलेक्ट, किसी भी चीज़ को इस तरीके से सिलेक्ट कर सकते हो फ्री हैंड, ठीक है। और मज़ीद सिलेक्शन के लिए आपको सिंपली यहाँ पर ऐड सिलेक्शन करना होगा, ये भी आपको पता चल गया होगा। एंड I hope आपको ये सारी चीज़ें जो है वो समझ में आ चुकी होंगी। लाइक उसी तरीके से यहाँ पर तीन चार ऑप्शन दिए हुए हैं और यहाँ पर फेदर अप्लाई करने का ऑप्शन दिया हुआ है आपके पास। तो सिंपली मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब बारी है हमारी दूसरी टूल्स, और दूसरी tool जो है हमारी यहाँ पर पॉलीगॉन lasso tool, ठीक है। और ये काम करती है स्ट्रेट लाइन के अंदर, यानी कि अगर आप क्लिक करोगे तो आपकी एक स्ट्रेट पाथ ही क्रिएट होगी, ना कि राउंडेड पाथ। क्लिक करा तो अब ये आपका पीछा नहीं छोड़ने वाली, आप जहां जहां पे क्लिक करोगे ये आपके पीछे पीछे आएगी, ठीक है। ना ये राउंड हो सकती है, ये राउंड नहीं हो सकती। सिंपली आप जैसे यहाँ से सिलेक्शन करना चाहो वैसे सिलेक्शन कर सकते हो। और मैं आपको सिखाऊंगा, एक एग्जाम्पल दूंगा, ठीक है। एंड सिलेक्शन बंद करने के लिए वही एंड पॉइंट आपको यूज करना पड़ेगा। इसको डीसिलेक्ट करता हूँ मैं, ठीक है। दोबारा मैंने ली, यहाँ पर मैंने सिंपली क्लिक करा, यहाँ पर क्लिक करा एंड यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर, यहाँ पर कर दिया। अब ये मुझसे गलत हो चुका है, तो अब मैं बैक कैसे करूँगा? कंट्रोल जेड से, कंट्रोल जेड से कुछ नहीं होगा। इसका एक आसान तरीका होता है, ठीक है। पीछे लेके आओ थोड़ा सा माउस को, बैक स्पेस दबा दो। बैक स्पेस कौन सा वाला है? वो जो छोटा वाला अपना बटन होता है जो बैक स्पेस का ऊपर ही होता है, वो वाला आपको प्रेस करना है। सिंपली आपकी जो सिलेक्शन है वो पीछे आती रहेगी और ये आपके जो पॉइंट्स है ये ख़त्म हो जाएंगे। अगर आप लोग करना चाहो तो कर सकते हो। और इसको हम देख लेते हैं, अगर मेरे पास कोई इमेज पड़ी हुई है तो सिंपली मेरे पास एक ये इमेज पड़ी हुई है, बट इसके अंदर मैं क्या करूँगा, तो मैं आपको एक सिलेक्शन करके दिखा देता हूँ। रफ सिलेक्शन है वैसे तो मेरी, ठीक है। तो मैं इसके अंदर क्या सिलेक्ट करूँ ऐसा जो आपको पसंद आए, तो यहाँ पर सिंपली मेरे पास एक सिलेक्शन बन सकती है और वो है ये दरवाज़ा। दरवाजे पे मैंने जैसे क्लिक करा, यहाँ पर मैं स्टेट अपनी सिलेक्शन करने के लिए यहाँ पर सिंपली क्लिक कर दूंगा। एक यहाँ पर मैंने जैसे क्लिक करा तो मैं एक आगे की तरफ यहाँ पर क्लिक कर दूंगा, एक यहाँ पर क्लिक कर दूंगा एंड अपनी सिलेक्शन खत्म करने के लिए मैं यहाँ पर क्लिक कर दूंगा। अब यहाँ से मैं जाऊँगा एडिट के अंदर, यहाँ से कॉपी ले लेते हैं, एडिट के अंदर जाके पेस्ट कर देंगे। मूव टूल लेकर मैं इसको अगर यहाँ पर रख दूँ, शिफ्ट के साथ मैं यहाँ पर लेके आकर यहाँ पर इसको फिक्स कर सकता हूँ।
ठीक है। इसको मैं ट्रांसफॉर्म करके यहाँ पर एडजस्ट कर सकता हूँ, ठीक है। ये आप देख सकते हो कि मैंने एक ही दरवाजे को डबल डबल दरवाज़ा कर दिया। एंड लाइक आप अगर सिलेक्शन करना चाहो तो स्ट्रेट सिलेक्शन करना चाह रहे हो तो आप इसका यूज़ कर सकते हो पॉलीगॉन lasso tool की, ठीक है। इसके बाद जो हमारा लास्ट और इस क्लास का जो लास्ट tool है, और यही सबसे अच्छा tool है। कैसे अच्छा tool है, मैंने सिंपली इसको सिलेक्ट करा और मैं आ जाता हूँ अपनी एक फाइल के अंदर, और ये सिंपली एक ऐसा tool है जो कि एजिस को डिटेक्ट करता है, यानी कि एजिस को खींचता है अपनी तरफ और उसकी एक सिलेक्शन बना देता है। लाइक यहाँ पर जैसे मैं इसको जूम कर लेता हूँ थोड़ा सा, कंट्रोल प्लस की मदद से मैंने इसको जूम करा है, ठीक है। एंड यहाँ पर जैसे मैं सिलेक्शन क्रिएट करने के लिए यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो जैसे ही मैं यहाँ से आगे चलता रहूँगा, जितना ये हमारा पिक्सल है इस पिक्सल को डिटेक्ट करेगा और मेरी सिलेक्शन क्रिएट कर देगा। लाइक जैसे मैं आगे की तरफ चलता रहूँगा, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि मेरी सिलेक्शन जो है वो क्रिएट हो जा रही है, ठीक है। अब देख सकते हो आप लोग कि ये बैक स्पेस में क्लिक करूँगा पीछे जाने के लिए, यहाँ पर आपको सिंपली करीब करीब से जाना है, तभी ये आपकी जो है सिलेक्शन क्रिएट कर पाएगा। सो, ये एक काफ़ी अच्छा tool है जिससे आप अपनी सिलेक्शन जो है वो क्रिएट कर सकते हो। और आपको भी बताऊंगा कि अगर आपकी सिलेक्शन ख़राब हो रही है तो आपको क्या करना है, बैक स्पेस दबाना है, ठीक है। एंड आप लाइक इस तरीके से अपनी सिलेक्शन को जो है वो क्रिएट कर सकते हो। अब यहाँ से मैं ख़त्म करने के लिए अपनी सिलेक्शन को यहाँ से ख़त्म कर देता हूँ एंड मेरी जो सिलेक्शन है वो इतनी हो चुकी है। अब मैं इसको कॉपी करना चाहूँ तो कॉपी कर सकता हूँ, जो भी कुछ करना चाहूँ इसके साथ वो कर सकता हूँ। मज़ीद यहाँ पर आपको वही चार टूल्स, चार जो ऑप्शन होते हैं वो दिए जा रहे हैं और यहाँ पर आपको वही चीज़ दी जा रही है यानी कि फेदर, और यहाँ पर आपको दिया जा रहा है वेट। अब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि अगर आप इसको बढ़ा देते हो, ठीक है, अगर आप इसको बढ़ा दो फिफ्टी परसेंट कर दो तो आपको क्या करने का ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक अपनी सबसे पहले फाइल ओपन कर लेता हूँ। लाइक ये रही मेरी फाइल, तो यहाँ का बैकग्राउंड जो है वो ब्लर है, तो इस वजह से अच्छे से डिटेक्ट करेगा मेरी चीज़ को। तो अभी अपनी सिलेक्शन को मैं हटा देता हूँ, ठीक है। एंड यहाँ पर मैंने जैसी वेट बढ़ाया है तो यहाँ पर जो मेरा मैग्नीट्यूड जो tool है वो इसको जल्द से पकड़ रहा है, जल्दी जल्दी पकड़ रहा है। जैसे अगर मैं यहाँ से बाहर भी लेके जा रहा हूँ तो वो इसी को सिलेक्ट कर रहा है क्योंकि वेट जो है वो इंक्रीज करा है। लाइक यहाँ पर कंट्रास्ट भी है, कंट्रास्ट अगर हम बढ़ाएं तो क्या होगा, सिंपली यहाँ पर मैं सिलेक्शन अपनी ऑन कर रहा हूँ, ठीक है। देखो आप, मैं थोड़ा सा बाहर निकल के जा रहा हूँ, लेकिन जो मेरी सिलेक्शन है वो थोड़ी सी अंदर की तरफ ही जाए जा रही है, जाए जा रही है, ठीक है। लाइक this आप लोग देख सकते हो, आपकी नज़रों के सामने कर रहा हूँ मैं जो भी कुछ कर रहा हूँ। एक यहाँ पर चीज़ और है फ्रीक्वेंसी, वो भी हम अभी देखेंगे ही। तो सिंपली पहले हम इसको क्रिएट कर लेते हैं लाइक this. ये मैंने इस तरीके से क्रिएट करा, ये थोड़ा सा गलत हो चुका है तो मैं वापसी बैक स्पेस आऊँगा, यानी कि बैक स्पेस को क्लिक करूँगा। अगर आपका ये ख़राब हो जाए, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर जो है वो आगे पीछे नहीं हो रहा, तो मैं इसको किस तरीके से एडजस्ट कर सकता हूँ। तो लाइक यहाँ से जो है मैं अपनी सिलेक्शन करता हुआ आ रहा हूँ, बट अब मैं नीचे जा रहा हूँ, तो यहाँ से मैं सिंपली इसको क्लिक कर कर भी खुद भी कर सकता हूँ अपनी selection. And simply hand tool की मदद से मैं इसको मूव करवा सकता हूँ, ठीक है, जिस तरफ भी मैं इसको मूव करवाना चाहूँ। तो सिंपली यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी, ठीक है। एंड काफ़ी फ्री tool है ये, आप इसको यूज़ करके अपनी अच्छी खासी सिलेक्शन को जो है वो क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। एंड थोड़ा सा आपको देखभाल कर यहाँ पर चलना होगा, तभी आपकी सिलेक्शन जो है वो अच्छी क्रिएट होगी, और जो देखभाल कर नहीं चलेगा उसकी सिलेक्शन ऐसी बेकार क्रिएट होगी। तो यहाँ पर देखें मैं जहाँ जहाँ इसको लेके जाऊँगा वहाँ वहाँ ये सिलेक्शन लेके आएगा अपनी, और डीसेलेक्ट करने के लिए मुझे इसके पीछे जाना पड़ेगा माउस को लेके और बिग स्पेस क्लिक करना पड़ेगा। तो सिंपली यहाँ पर जो विथ है वो मैं एटी परसेंट कर देता हूँ। यहाँ पर मैंने कंट्रास्ट टेन परसेंट और जो फ्रीक्वेंसी है उसको टेन परसेंट कर दिया, ठीक है। फ्रीक्वेंसी आप समझ चुके होंगे क्या होती है, हमारी कैपेसिटी होती है, यानी कि हम थोड़ा सा कम इसके अंदर पॉइंट देना चाह रहे हैं, तो इस वजह से मैंने यहाँ पर टेन परसेंट करा है। अब यहाँ से सिंपली मैं क्या करूँगा, अपनी सिलेक्शन को जो है वो क्रिएट करना शुरू कर दूंगा। लाइक छोटी छोटी सी सिलेक्शन होगी, लेकिन हाँ काफ़ी मज़ेदार सी होगी। सो सिंपली यहाँ पर जो है मेरी सिलेक्शन जो है वो शुरू हो चुकी है, और आप पॉइंट भी देख सकते हो कितने कम पॉइंट यहाँ पर आपको नज़र आ रहे होंगे। और जितना मैं यहाँ से कैनवास के अंदर दूर दूर जा रहा हूँ उसी तरीके से ये मेरे जो है पिक्सल को जो है वो खींच रहा है अपनी तरफ। आप लोग लाइक देख सकते हो कितना दूर मैं चल रहा हूँ, फिर भी इतनी आराम से हमारी जो है वो सिलेक्शन क्रिएट करके दे रही है। लाइक मैं इस पर आपको करके दिखा देता हूँ, ठीक है। एंड यहाँ से मैंने लिया हुआ है और यहाँ पर मैं जैसी प्रेस करते हुए आगे की तरफ आता हूँ तो यहाँ पर जो है मेरी सिलेक्शन काफ़ी ईजी और काफ़ी आसानी के साथ हो रही है, ठीक है। लाइक ये तो आपकी नज़रों के सामने ही है, ठीक है। थोड़ा सा शेडो वगैरह आ जाता है तो उसके ऊपर भी ये मूव करवा देती है, बट हाँ सिलेक्शन काफ़ी अच्छी हो जाती है। लाइक दिस यहाँ पर जो है मेरी सिलेक्शन हो चुकी है। अब मैं यहाँ से कट कर सकता हूँ, यहाँ से मैं इसको पेस्ट कर सकता हूँ लाइक, और sorry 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 big space नहीं दबाया था मैंने, ठीक है। एंड यहाँ से मैं अपनी सिलेक्शन जो है उसको ख़त्म कर रहा हूँ एंड मूव tool लेके मैं इसको अब कहीं पर भी एडजस्ट कर सकता हूँ। लाइक ये थी हमारी दो टूल्स जो कि आपने आज सीख ली होंगी। मुझे उम्मीद है आपने सीखी होंगी, कुछ आपको इसके बारे में समझ आ गया होगा, और अगर आ गया तो वेरी गुड, नहीं आया तो कमेंट में पूछ लीजिएगा, रिप्लाई कर दूंगा आपको। आई होप गाइज आप सबको ये वाली वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी और उम्मीद है कि आपको ये वाली टूल्स जो है वो समझ में आ गई होंगी। और अगर आई हैं तो प्लीज़ लाइक करें और शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ। और मैं मिलता हूँ आपसे किसी नई वीडियो के अंदर नए tutorial के, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। सब्सक्राइब करना चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर आपको जेन्युइन कंटेंट मिलता रहता है graphic डिज़ाइनिंग से रिलेटेड। तो मैं मिलता हूँ आपसे किसी नई वीडियो के अंदर नए tutorial के, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा एंड अल्लाह हाफिज़।